दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। और दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं labassistant ज्योग्राफी के एग्जाम की दृष्टि से एक महत्वपूर्ण टॉपिक की प्रश्नोत्तरी। और दोस्तों आज का हमारा टॉपिक रहने वाला है क्लास 11 का अध्याय 14, जिसका नाम है महासागरीय जल संचलन। इससे पहले दोस्तों हमने क्लास 11 के 13 चैप्टर कंप्लीट कर लिए हैं। अगर आप उन वीडियो को देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल के होम पेज पर जाइए, वहाँ से आप प्लेलिस्ट के सेक्शन में जाइए, वहाँ पे आपको प्लेलिस्ट मिलेगी क्लास 11 वीडियोज़। वहाँ पे जाके आप उन 13 चैप्टरों के वीडियो को देख सकते हैं, यानी उनके जो MCQ QUESTION है उनको देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आज की हमारी महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी रहने वाली है क्लास 11 का अध्याय 14, जिसका नाम है महासागरीय जल संचलन। इसके अंतर्गत दोस्तों यानी महासागरीय जल संचलन के अंतर्गत हम ज्वार भाटा पढ़ते हैं, इसके अलावा हम तरंगे पढ़ते हैं और इसके अलावा हम धाराएं पढ़ते हैं। ठीक है दोस्तों, इतनी चीज़ें हम पढ़ते हैं और इन्हीं तीनों से संबंधित जो MCQ QUESTION आज हमारे रहने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, तो बिना किसी देरी के आज की इस शानदार महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी की शुरुआत करते हैं। और पहला क्वेश्चन आ रहा है आपके मोबाइल स्क्रीन पे। पहला क्वेश्चन देखिएगा, यहाँ पे क्वेश्चन लिखा आ रहा है कि महासागरीय जल की ऊपर एवं नीचे गति किससे संबंधित है। यानी दोस्तों महासागरीय जल का ऊपर उठना नीचे गिरना क्या कहलाता है। तो दोस्तों ये सारी जो क्रिया है वो किससे संबंधित है, ज्वार से संबंधित है। ए नंबर ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। न कि तरंग होगा, न ही धारा होगा और उपरोक्त में से कोई नहीं, ये तीनों नहीं होंगे, बल्कि जो ऊपर उठने की प्रक्रिया ज्वार कहलाती है, नीचा गिरने की प्रक्रिया भाटा कहलाती है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे भाटा नहीं दिया हुआ है, यहाँ पे अकेला ही दिया हुआ है ज्वार, तो हम, हम यहाँ पे हमारा ए नंबर ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। यानी महासागरीय जल की ऊपर व नीचे गति किससे संबंधित है, ज्वार से संबंधित। ठीक है दोस्तों, ए नंबर ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, यहाँ पे क्वेश्चन है दोस्तों, वृहद ज्वार आने का क्या कारण है। यानी दोस्तों वृहद ज्वार है वो किस स्थिति में आता है। तो दोस्तों सूर्य और चंद्रमा का पृथ्वी पर एक दिशा में गुरुत्वाकर्षण बल। तो दोस्तों बिल्कुल ए नंबर ऑप्शन हमारा राइट होगा। यानी जब सूर्य और चंद्रमा का पृथ्वी पर एक ही दिशा में गुरुत्वाकर्षण बल लगेगा तब क्या है, दीर्घ ज्वार आएगा या फिर हम कह सकते हैं वृहद ज्वार आएगा। ए नंबर ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। दोस्तों देख लेते हैं बी नंबर ऑप्शन को कि सूर्य और चंद्रमा द्वारा एक दूसरे की विपरीत दिशा में पृथ्वी पर गुरुत्वाकर्षण बल। यानी दोस्तों जब सूर्य और चंद्रमा विपरीत दिशा में लगाएंगे तो गुरुत्वाकर्षण वो सॉरी ज्वार है वो अधिक या बड़ा नहीं आएगा, वृद्ध नहीं आएगा, लेकिन कौन सा आएगा, लघु आएगा। लेकिन जब सूर्य और चंद्रमा का पृथ्वी पर एक ही दिशा में, अगर हम किसी चीज़ को एक दिशा में खींचेंगे तो उसको बहुत ज़्यादा हम खींच सकते हैं। और दोस्तों इसी प्रकार जैसे सूर्य और चंद्रमा पृथ्वी को एक दिशा में खींचते हैं तो वहाँ पे उस स्थिति में क्या आता है, वृहद ज्वार आता है। ए नंबर ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, पृथ्वी और चंद्रमा की न्यूनतम दूरी कब होती है? यहाँ पे दोस्तों पृथ्वी और चंद्रमा की न्यूनतम दूरी पूछी गई है, न कि पृथ्वी और सूर्य की। तो दोस्तों पृथ्वी तथा चंद्रमा की न्यूनतम दूरी कब होती है? तो दोस्तों ये होती है उपभू की स्थिति में, जबकि पृथ्वी और चंद्रमा की अधिकतम दूरी कब होती है? अपभू की स्थिति में। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, पृथ्वी उपसौर की स्थिति कब होती है? यानी दोस्तों पृथ्वी उपसौर का मतलब है, यानी उपसौर का संबंध किससे है? पृथ्वी और सूर्य से। पृथ्वी और सूर्य से, यानी जब पृथ्वी सूर्य से सबसे नजदीक होती है उस उस स्थिति को हम क्या बोलते हैं? उपसौर बोलते हैं। जबकि पृथ्वी सूर्य से अधिकतम दूरी पे होती है उसको हम अपसौर बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, और अपसौर की स्थिति कब होती है? जुलाई में होती है। यहाँ पे पूछा गया है उप उपसौर की स्थिति कब होती है? तो दोस्तों कब होती है? जनवरी को। और जनवरी में किस तारीख को? तो तीन जनवरी को। ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा, डी नंबर ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, पांचवा क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, ये question very very important question है एग्जाम की दृष्टि से कि कौन से ज्वार भाटा में ऊंचाई व नीचाई समान होती है। तो दोस्तों याद रखिएगा, जो अर्ध दैनिक ज्वार आता है उसमें क्या होती है? ऊंचाई व नीचाई समान होती है। ठीक दोस्तों, यानी जो अर्ध और दैनिक ज्वार भाटा है उसमें ऊंचाई व नीचाई समान रहती है। ठीक दोस्तों, बी नंबर ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि ज्वार भाटा उत्पन्न करने वाले बल कितने होते हैं? तो दोस्तों याद रखिएगा, ज्वार भाटा उत्पन्न करने वाले बल दो प्रकार के होते हैं। पहला होता है, सॉरी, दो बल होते हैं। पहला होता है चंद्रमा का बल और दूसरा होता है अपकेंद्रीय बल। ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा, पहला चंद्रमा का बल और दू, दूसरा अपकेंद्रीय बल। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, यहाँ पे आ रहा है कि महासागरीय गति का रूप है, यानी दोस्तों महासागरीय जल संचलन कह सकते हैं या फिर हम महासागरीय गति कह सकते हैं। इनका रूप यानी कौन कौन सी क्रियाएं आती है महासागरीय गति के लिए? तरंगे भी आती है, ज्वार भाटा भी आती है, धाराएं भी आती है, यानी तीनों ही चीजें आती है। डी नंबर ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। आठवां क्वेश्चन देखिए दोस्तों, आठवां क्वेश्चन है कि सागरीय जल को एक निश्चित दिशा में प्रभावित होने वाली गति को क्या कहते हैं? यानी दोस्तों सागरीय जल एक निश्चित दिशा में प्रभावित होता है, उस गति को क्या कहते हैं? लहर कहते हैं, तरंग कहते हैं, ज्वार कहते हैं, धारा कहते हैं। तो दोस्तों याद रखिएगा, जब सागरीय जल एक निश्चित दिशा में प्रभावित होता है उसको हम धारा बोलते हैं, करंट बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, डी नंबर ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि पूरे दिन में ज्वार आता है, यानी कितने ज्वार आते हैं पूरे दिन में? तो दोस्तों याद रखिएगा, पूरे दिन में दो ज्वार आते हैं। ठीक है दोस्तों, दसवां क्वेश्चन यहाँ पे दोस्तों पूछा गया है प्रागामी तरंग सिद्धांत प्रस्तुत किया, यानी दोस्तों जो प्रगामी तरंग सिद्धांत है वो किससे संबंधित है? ज्वार भाटा की उत्पत्ति से संबंधित है। ठीक है दोस्तों, और ये सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया आपसे पूछा गया है, तो दोस्तों याद रखिएगा विलियम वेबल ने किया। यहाँ पे वहल नहीं है, वे, वेबल है, यानी विलियम वेबल ने प्र, प्रगामी तरंग सिद्धांत प्रस्तुत किया। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, यहाँ पे यहाँ पे पूछा गया है कि अप्रागामी तरंग सिद्धांत प्रस्तुत किसने किया?
यानी दोस्तों हमने अभी बात की थी कि जो परागामी है, परागामी तरंग सिद्धांत है वो किसने, विलियम वेवेल ने प्रस्तुत किया था। लेकिन जो अपरागामी तरंग सिद्धांत है वो किसने किया था, हैरिस ने। यानी अपरागामी तरंग सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया, हैरिस ने, जबकि जो परागामी तरंग सिद्धांत है वो विलियम वेवेल ने। ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा दोनों ही एग्जाम की दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, बारहवां क्वेश्चन आ रहा है आपके सामने कि चंद्रमा पृथ्वी के चक्कर कितने समय में लगाता है, यानी चंद्रमा पृथ्वी का चक्कर कितने समय में लगाता है। तो दोस्तों याद रखिएगा सत्ताईस सही एक बटे तीन, सत्ताईस सही एक बटे तीन दिन में क्या है, चंद्रमा पृथ्वी का चक्कर लगाता है। सी नंबर ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, तेरहवां क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है कि ज्वार भाटा की उत्पत्ति में निम्नलिखित में से किसका प्रभाव अधिक होता है। यहाँ पे दोस्तों आपसे पूछा गया है कि ज्वार भाटा की उत्पत्ति में सबसे ज्यादा प्रभाव किसका होता है। दोस्तों याद रखिएगा चंद्रमा का होता है। और ऐसे पूछ ले दोस्तों, यानी ज्वार भाटा की उत्पत्ति में किसका प्रभाव यानी किसका गुरुत्वाकर्षण बल अधिक होता है, तब तो आएगा चंद्रमा। लेकिन दोस्तों सूर्य, पृथ्वी, चंद्रमा तीनों का ही गुरुत्वाकर्षण बल काम करता है, लेकिन सबसे ज्यादा सबसे प्रभाव किसका होता है, चंद्रमा का। ठीक है दोस्तों, यानी चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण बल का। सी नंबर ऑप्शन राइट हो जाएगा। चौदहवां क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, यहाँ पे पूछा गया है कि दीर्घ ज्वार कब आता है। तो दोस्तों दीर्घ ज्वार है वो पूर्ण पूर्णिमा को भी आता है, अमावस्या को भी आता है। सी नंबर ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। अब दोस्तों आपसे क्वेश्चन है कि जो लघु ज्वार कब आते हैं वो आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, यहाँ पे आपसे पूछा गया है परागामी तरंग सिद्धांत निम्नलिखित में से किसकी उत्पत्ति की व्याख्या करता है। यानी दोस्तों अभी हमने बात की थी जो हमारा परागामी तरंग सिद्धांत है वो विलियम वेवेल ने दिया था। और दोस्तों ये सिद्धांत किसकी व्याख्या करता है, तो मैंने दोस्तों आपको बताया था कि ये ज्वार भाटा की उत्पत्ति से संबंधित क्या सिद्धांत है। ठीक है दोस्तों, सी नंबर ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। सोलहवां क्वेश्चन देखिए दोस्तों, यहाँ यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि असाधारण रूप से उच्च एवं निम्न ज्वार जो अमावस्या या पूर्णिमा को जब सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी लगभग संरेखित हो आते हैं उन्हें कहते हैं। एंड दोस्तों आपसे पूछा गया है कि अमावस्या या पूर्णिमा जब सूर्य, चंद्रमा, पृथ्वी लगभग एक ही दिशा यानी एक ही सीधी रेखा में होते हैं तो उस समय कौन सा ज्वार आता है। तो दोस्तों आप सभी जानते हैं अमावस्या और पूर्णिमा, अभी हम बात करके आए कौन सा आता है, वृद्ध ज्वार। ए नंबर ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि दैनिक ज्वार भाटा के मध्य समय अंतर होता है। यानी दोस्तों दैनिक जो हमारा ज्वार आता है उसके मध्य जो समय अंतर कितना होता है, तो दोस्तों चौबीस घंटे बावन मिनट। ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा सी नंबर ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यानी अठारहवां क्वेश्चन देखिएगा कि अर्ध दैनिक ज्वार भाटा प्राय कितने समय बाद आता है। तो दोस्तों याद रखिएगा जो अर्ध दैनिक ज्वार भाटा है वो प्राय बारह घंटे छब्बीस मिनट के बाद आता है। ठीक है दोस्तों, और दैनिक ज्वार है वो चौबीस घंटा बावन मिनट के बाद आता है। ठीक है दोस्तों, दोनों ही बहुत ही महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। यानी दोनों के जो समय है आने के, वो आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, उन्नीसवां क्वेश्चन कि विश्व में सबसे ऊंचा ज्वार कहाँ आता है? तो दोस्तों ये तो एक सामान्य सा क्वेश्चन है, यानी जो विश्व में सबसे ऊंचा ज्वार आता है वो फंडी की खाड़ी में आता है। सी नंबर ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। बीसवां क्वेश्चन देखिए दोस्तों, बीसवां क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है, किसके, सॉरी दोस्तों, यानी किसके गुरुत्वाकर्षण के कारण ज्वार भाटा आता है? यहाँ पे दोस्तों पूछा गया है कि किसके गुरुत्वाकर्षण के कारण ज्वार भाटा आता है। दोस्तों यहाँ पे आपको करना है पृथ्वी पर सूर्य और चंद्रमा का। ठीक है दोस्तों, सी नंबर ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। लेकिन आपसे पूछा जाए कि गुरुत्वाकर्षण यानी ज्वार भाटा के आने में सबसे अधिक प्रभाव किसका रहता है, तो वो चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण का। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि किसके गुरुत्वाकर्षण के कारण ज्वार भाटा आता है, तो दोस्तों पृथ्वी पर यानी जब सूर्य और चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण लगता है यानी बल लगता है, इस कारण क्या है ज्वार भाटा आता है। सी नंबर ऑप्शन इसका राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि सारगेसो क्या है, यानी दोस्तों सारगेसो सागर, अगर आपने नाम सुना होगा सारगेसो सागर, जो कि उत्तरी अंटार्कटिक महासागर में हमें देखने को मिलते हैं, मिलता है। और ये दोस्तों एक ऐसा सागर है, उस पर क्या है दोस्तों, तीन धाराओं के द्वारा इसका निर्माण किया जाता है। एक तो उत्तरी विषुवतीय रेखीय धारा, उसके बाद में गल्फ स्ट्रीम, उसके बाद में कनारी। इसके बीच का जो शांत जल क्षेत्र है उसको बोलते हैं दोस्तों सारगेसो सागर। और ये दोस्तों सारगेसो क्या है, तो दोस्तों <coughs> सॉरी दोस्तों, जो सारगेसो है वो एक समुद्री घास है। यानी दोस्तों सारगेसो शब्द है वो पुर्तगाली भाषा के सारगेसम शब्द से बना है, जिसका अर्थ होता है घास। ठीक है दोस्तों, सी नंबर ऑप्शन राइट हो जाएगा, यानी समुद्री घास है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों कि सबसे लवणीय सागर है, यानी सबसे अधिक लवणता किस सागर की है, तो दोस्तों आप सभी जानते हैं मृत सागर की है, यानी डेड सी है उसकी है। उसकी लवणता कितनी है, तो दो सौ अड़तीस। और सिंबल दोस्तों आप सभी जानते हैं लवणता का कैसा होता है, तो सिंबल इस प्रकार होता है लवणता का, यानी जो मृत सागर है उसकी लवणता कितनी है दो सौ अड़तीस। इसके अलावा अगर हम बात करें ग्रेट साल्ट लेक की, उसकी कितनी है 220। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा टर्की की जो वोन झील है उसकी कितनी है 338। ठीक है दोस्तों, ये तीनों ही बहुत ही महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि अब दोस्तों क्वेश्चन आ रहे हैं कुछ धाराओं से संबंधित कि बेंगुला धारा क्या है। तो दोस्तों बेंगुला धारा है वो एक ठंडी महासागरीय धारा है जो कि कहाँ चलती है, जो दक्षिणी अटलांटिक महासागर में चलती है, यानी दक्षिणी अटलांटिक महासागर में चलती है। याद रखिएगा बेंगुला धारा एक ठंडी महासागरीय धारा है जो दक्षिणी अटलांटिक महासागर में चलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि कौन सी ठंडी समुद्री धाराएं हैं। यानी दोस्तों यहाँ पे चार धाराएं दी गई है, हम्बोल्ट धारा, ब्राजील धारा, ओयोसुबी धारा और कनारी धारा। यानी आपको बताना है कि इनमें से कौन सी धाराएं ठंडी हैं और ऑप्शन आपके सामने दिए हुए हैं। दोस्तों बात करें हम्बोल्ट धारा की, जिसे पेरू धारा के नाम से भी जाना जाता है, ये क्या है, एक ठंडी धारा है, जबकि ब्राजील एक गर्म धारा है और ओयोसुबी ये भी एक ठंडी धारा है और कनारी धारा ये भी एक ठंडी धारा है। तो दोस्तों यहाँ पे पूछा गया है कि कौन सी ठंडी धाराएं हैं, तो दोस्तों एक हो जाएगी, उसके बाद में तीन चार, एक तीन चार वाला ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। और ये ऑप्शन कहाँ पे दिख रहा है, सी नंबर ऑप्शन में, यानी एक तीन चार क्या है, ठंडी समुद्री धाराएं हैं। यानी हम्बोल्ट धारा, ओयोसुबी धारा और कनारी धारा तीनों ही क्या है, ठंडी धाराएं हैं, जबकि ब्राजील धारा है वो एक गर्म समुद्री धारा है। ठीक है दोस्तों, और ब्राजील धारा कहाँ पे चलती है, दक्षिणी अटलांटिक महासागर में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, यहाँ पर आपसे पूछा गया है कौन सी धारा दक्षिणी अंटार्कटिक महासागर में धाराओं के एक पूर्ण वर्त के निर्माण में योगदान नहीं देती। यानी दोस्तों आपसे पूछा गया है कि ऐसी कौन सी धारा है जो दक्षिणी अटलांटिक महासागर में धाराओं के निर्माण में, यानी सॉरी पूर्ण वर्त के निर्माण में, यानी इस प्रकार का वर्त बनाने में योगदान नहीं देती। तो दोस्तों बात करें यहाँ पे दोस्तों अफ्रीका महाद्वीप है और यहाँ पे दोस्तों जो हमारा दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप है और ये दोस्तों भूमध्य रेखा है और इसके नीचे का जो ये जल क्षेत्र दिख रहा है आपको, ये कौन सा है, दक्षिणी अटलांटिक महासागर। यहाँ पे दोस्तों एक धारा चलती है, उसका नाम है ब्राजील। और यहाँ पे दोस्तों यानी ब्राजील धारा, और दोस्तों यहाँ पे चलती है एक इस प्रकार, इसे बोलते हैं बेंगुल बेंगुला धारा, और यहाँ पे चलती है पश्चिमी पवन प्रवाह। यानी दोस्तों कनारी धारा का संबंध किससे है, उत्तरी अटलांटिक महासागर से है। इसलिए दोस्तों हमारा राइट आंसर होगा कि जो कनारी धारा है वो दक्षिणी अटलांटिक महासागर में एक धाराओं के एक पूर्ण वर्त बनाने में योगदान नहीं देती। ठीक है दोस्तों, इसका क्वेश्चन यानी जो इसका आंसर है वो सीधा सीधा निकल सकता था, क्योंकि दोस्तों कनारी धारा है उसका संबंध किससे है, उत्तरी अटलांटिक महासागर से है। यानी उत्तरी अटलांटिक महासागर में चलने वाली ठंडी जल धारा है कनारी जल धारा। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। ये दोस्तों क्वेश्चन जो हमारी कल वाली क्लास थी उसमें भी आया था और दोस्तों मैंने आपको गलत आंसर इसका बताया था। तो दोस्तों आज हम इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो देखेंगे। ठीक दोस्तों, क्वेश्चन था कि चिली और पेरू के तट से दूर शीत जल के अप्रवाह से बनी धारा क्या कहलाती है। तो दोस्तों मैंने आपको बताया था अल नीनो, लेकिन दोस्तों अल नीनो इसकी इसका राइट आंसर नहीं है, बल्कि हम्बोल्ट धारा जिसे पेरू धारा के नाम से भी जाना जाता है, ये क्या है, चिली और पेरू के तट से दूर शीत जल के अप्रवाह से बनी धारा है। ठीक है दोस्तों, कौन सी हम्बोल्ट धारा, तो बी नंबर ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। कल दोस्तों मैंने आपको अल नीनो धारा वो बता दिया था। ठीक है दोस्तों, मुझे याद नहीं रहा था, तो दोस्तों ये अब आप इसको करेक्ट कर लीजिएगा। यानी हम्बोल्ट धारा है वो चिली और पेरू के तट से दूर शीत जल के अप्रवाह से बनी धारा है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा।
कि कौन सी जल धारा दक्षिण गोलार्ध में बहती है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों एग्जाम की दृष्टि से। यानी ये दोस्तों क्वेश्चन है वो पिछले जो वर्ष यानी जो वर्ष आपकी कोई भी एग्जाम हुआ था, मुझे याद नहीं है कौन से एग्जाम में आया था, यानी जो विश्व यानी भारत में कोई भी एग्जाम होता है उससे संबंधित यानी एक परीक्षा थी उसमें आया था ये क्वेश्चन कि कौन सी जलधारा दक्षिणी गोलार्ध में बहती है। तो दोस्तों याद रखिएगा इसका राइट आंसर होगा हम्बोल्ट धारा। यानी दोस्तों हम्बोल्ट धारा है वो किस गोलार्ध में बहती, किस गोलार्ध में बहती है? दक्षिणी गोलार्ध में। फ्लोरिडा, कनारी, कुराइल, क्यूराइल, ये तीनों धाराएं क्या है? उत्तरी गोलार्ध में, जबकि हम्बोल्ट धारा है वो दक्षिणी गोलार्ध में। क्वेश्चन दोस्तों इस प्रकार भी आ सकता है। तो दोस्तों सभी क्वेश्चन है वो आपके लिए मैं ला रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि किस जल धारा को क्रिसमस के बच्चे की धारा कहते हैं? तो दोस्तों याद रखिएगा जो आपकी अल नीनो जल धारा है उसको क्रिसमस के बच्चे की धारा की संज्ञा दी गई है। सी नंबर ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि अफ्रीका के दक्षिण पश्चिम तट पर बहने वाली महासागरीय जल धारा कौन सी है? यानी दोस्तों ये आपका साउथ अमेरिका महाद्वीप हो गया, ये आपका कौन सा हो गया? अफ्रीका हो गया, और ये आपका अटलांटिक है महासागर, और ये अटलांटिक महासागर कौन सा भाग है? दक्षिणी अटलांटिक महासागर। और ये दोस्तों कौन सा तट है? दक्षिण और पश्चिम। और यहाँ पे एक धारा बहती है उसका नाम है बेंगुला जलधारा। ठीक है दोस्तों, ए नंबर ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। और बेंगुला जलधारा एक ठंडी जलधारा है। ठीक है दोस्तों, और ये अफ्रीका के दक्षिणी पश्चिमी तट पर बहने वाली ठंडी जलधारा है। ठीक है दोस्तों, ए नंबर ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा तीसवां कि रेनेले जलधारा किस महासागर की जलधारा है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। यानी रेनेले जलधारा किस महासागर की जलधारा है या फिर रेनेले जलधारा का संबंध किस महासागर से है? तो दोस्तों याद रखिएगा अटलांटिक महासागर से है। ए नंबर ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, यहाँ पे ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, और ये क्वेश्चन पिछली परीक्षाओं में आए हुए हैं, यानी भारत में जो भी एग्जाम होते हैं उनमें से, यानी कोई भी एग्जाम होता है उनमें से एक ऐसा एग्जाम था जिसमें ये क्वेश्चन आया था। यानी पिछले जो परीक्षाएं हुई हैं गत वर्ष यानी गत वर्षों में, वहाँ से ये प्रश्न उठाया गया है। ठीक है दोस्तों, वह कौन सी सबसे बड़ी धारा है जिसे उसके काले पानी के कारण काली धारा भी कहा जाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा जो क्योरोसिवा धारा है उसको कहा जाता है काली धारा के नाम से जाना जाता है, और उसका पानी काला होने के कारण इसे काली धारा कहते हैं। और ये कौन सी धारा है? क्यूरोसिवा धारा। ए नंबर ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, यहाँ पे क्वेश्चन आ रहा है दोस्तों ये दोस्तों क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा कि हिंद महासागर में सागर धाराओं के नियमित दिशा में परिवर्तन के लिए निम्नलिखित कारकों में कौन सा एक उत्तरदायी है? यानी दोस्तों हिंद महासागर में जो समुद्री धाराएं हैं उनके दिशा में परिवर्तन का कारण क्या है? तो ऑप्शन नंबर देखिएगा दोस्तों, हिंद महासागर एक अर्ध महासागर है, ये दोस्तों बिल्कुल नहीं होगा। दूसरा देखिए, हिंद महासागर में मानसूनी प्रभाव पाया जाता है, यानी दोस्तों हिंद महासागर है उसमें जो मानसूनी प्रवाह यानी मौसमी हवाएं चलती है, जिस कारण जो समुद्री धाराएं हैं उनकी जो नियमित दिशा है उसमें परिवर्तन हमें दिखाई देखने को मिलता है। बी नंबर ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा, यानी जो हिंदू महासागर में जो समुद्री धाराएं हैं उनकी नियमित दिशा में परिवर्तन का मुख्य कारण क्या है? हिंद महासागर में मानसूनी प्रवाह। ठीक है दोस्तों, बी नंबर ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, और आज का लास्ट क्वेश्चन आ रहा है, और क्वेश्चन दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण है, यानी बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन एक गर्म सागरीय धारा है। ये क्वेश्चन दोस्तों जो आपकी आईएएस परीक्षा होती है जो उन्नीस सौ सत्तानवे में हुई थी उसमें आया था कि निम्नलिखित में से कौन एक गर्म सागरीय धारा है। तो दोस्तों यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि कौन सी एक गर्म सागरीय धारा है। तो दोस्तों यहाँ पे कंफ्यूजिंग के लिए दिया गया है पूर्वी ऑस्ट्रेलिया धारा और पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया धारा। और दोस्तों बेंगुला और पेरू आपको पता है क्या ठंडी जल धारा है। यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि गर्म सागरीय धारा कौन सी है। तो दोस्तों याद रखिएगा जो पश्चिमी ऑस्ट्रेलियन धारा है वो एक ठंडी धारा है, जबकि दोस्तों पूर्वी ऑस्ट्रेलियन है वो एक गर्म धारा है। तो यहाँ पे पूछा गया है गर्म सागरीय धारा कौन सी है, तो पूर्वी ऑस्ट्रेलियाई धारा। ए नंबर ऑप्शन राइट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, ए नंबर ऑप्शन राइट हो जाएगा। तो दोस्तों ये थी आज की हमारी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी। और दोस्तों ये प्रश्नोत्तरी थी क्लास ग्यारह का अध्याय चौदह, जिसका नाम था महासागरीय जल संचलन। तो दोस्तों ये प्रश्नोत्तरी आपको कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर आपको अच्छी लगी है तो इसको लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और जल्दी से जाके जो सब्सक्राइब वाला बटन है उसको दबा लीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।